अच्छा बताओ, वो जो था आपका दही, दही में आपने, यार बातें बंद कर देंगे जरा प्लीज।
दही आपने ये रोज रोज पेटल जो है इसको आप थोड़ा सा मिलाएं, थोड़ा दही नहीं है दूध मिला ले, जिनके यहाँ फ्रेश मिल्क आता है वो बहुत अच्छी चीज़ होती है, ठीक है।
हाँ हाँ,
डब्बे वाले दूध किसी काम के नहीं, इसके लिए चाय वाय बनाए आप, फ्रेश मिल्क आ जाता है, पत्तियां आपने रख ली, उसमें शहद मिला लिया थोड़ा ताकि उसका अर्क आ जाए, ठीक है।
तो फ्रेश मिल्क, सूखी हुई पत्तियां, उसमें शहद। अच्छा,
वो बच्चे की स्किन को थोड़ा सॉफ्ट करता है।
स्प्रे भी कर सकते हैं अगर ऐसे नहीं है ना।
स्प्रे कर सकते नहीं, थोड़ा सा उसको अगर स्किन को थोड़ा हल्का हल्का रब करें। अब इसे तीन दिन में मैंने इसके दाने, आप देख रही हैं ये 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 इनके ना अभी मच्छरों ने काट लिया।
ओ
वैसे तो आपको मच्छरों के बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं, लेकिन ये है कि थोड़ा सा इसी चीज़ों को हमने मिला के दही दही एंटीसेप्टिक भी हो जाता है, उसको लगा दिया चीज़ों को तो वो चीज़ें थोड़ा डल कर देती है।
हम्म हम्म तो आपने जब ये लगाया, आपने कहा दही के अंदर मैंने पत्तियां सुखा के रोज पेटल्स वो भिगोए और मैंने शहद भी मिला लिया और ये मिक्स करके जब मैंने लग, कितनी देर तक छोड़ा आपने मुझे?
रोज पेटल्स डाली, बिल्कुल शहद भी मिलाया। आप मेरा ख्याल है बच्चों के लिए तीन से चार मिनट भी बहुत होते हैं, वो इससे ज़्यादा तो टिकते ही नहीं है।
हाँ,
और रोज वाटर भी सही होता है आपकी स्किन में।
रोज वाटर
ओए होए, ओह my God,
और रोज water भी सही होता है। और वो फ्रिज में रखा हुआ, Meerab कैसा क्या करती है स्कूल से जैसी आती है कैसे
स्कूल से आते हो और हम लोग ये सीखा है कैसे बनाते हैं।
रोज वाटर भी बनाना आता है स्कूल में,
कैसे बना?
हम लोग हम लोग फाइव टू सिक्स पेटल्स लेते हैं, हम लोग पानी पहले लेते हैं और फाइव टू सिक्स पेटल्स निकालते हैं और पानी के अंदर डालते हैं।
हम्म हम्म
उसके बाद हम लोग वो इसलिए पानी में डालते हैं इसलिए कोई मक्खियाँ हों तो हम लोग वो सही करें, साफ
अच्छा,
साफ हो जाए।
करें।
साफ कर।
हाँ, उसके बाद हम लोग ड्राई ड्राई
ओ
पे पैन लेते, हाँ
करने देंगे ड्राई करने देंगे और हमको एक सॉस पैन चाहिए।
ओ सॉस पैन में आप पानी डालेंगी, पांच छह रोज पेटल्स डालेंगी एंड वो आग लगाएंगी और फिर आप गरम करेंगी।
ओहो, फिर चूल्हे को जलाएंगे, फिर जलाएंगे, फिर क्या करेंगे,
जी, उसके बाद जब उसका कलर खत्म हो जाएगा, वो रोज पेटल वो क्या पिंक कलर का, जो भी आपके पास रोज पेटल्स होंगे उसी कलर का होएगा।
पिंक कलर का वाटर हो जाएगा।
जो ब्लू होएगा तो ब्लू पानी होएगा।
यस, ये स्कूल में सीखा है अभी अभी स्कूल वालों ने ये सारे काम भी सिखा दिए। आप देखें अभी पूरा इनका प्रोजेक्ट था रोज वाटर, तो मुझे एक दिन आगे कह रही अब मत खरीद के लाएगा, मुझे रोज वाटर बनाना आ गया।
आ
मैंने कहा बहुत शुक्रिया आपका रोज वाटर बनाना आ गया।
उसे पूरी रेसिपी भी बता दी कि भाई ऐसा आप करें।
और बच्चों को मेरा ख्याल है सन ब्लॉक भी ज़रूर देखें। मैं ये हमेशा कहती है, Meerab को तो मैं जर्मनी से लेकर आती हूँ, बहुत मायना से बहुत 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 ज़रूरी है आज के दौर में, क्योंकि इतनी स्ट्रॉन्ग सन है हम लोगों का।
आप कौन से सन ब्लॉक लगाती हैं इसको? मैं भी लगाती हूँ बालाज। हाँ,
ज़रूर सन ब्लॉक लगा के हाथ पैरों पे घुटने काले स्याह हो जाते हैं, तो थोड़ा सा ज़रा कोशिश करें, थोड़ा ख्याल रखें इन चीज़ों का।
बिल्कुल।
बाकी ये कि स्किन का तो मैंने आपको बताया कि मैं ये करती हूँ, मेरी कोशिश होती है हर माँ को, हर एक को बताती हूँ जो मैं इसके साथ भी करती हूँ कि पानी और दूध मिला के पिए। मैंने आपके शो में कई दफ़ा बताया, भाई क्या है कच्ची लस्सी, ये सबसे बेस्ट है आपकी स्किन ग्लो के लिए, दही के लिए।
पानी और दूध बच्चों को भी। कच्ची लस्सी। हाँ। अच्छा, मेरे बच्चों की हाइट बहुत अच्छी है।
जी बेटा, मैदा सा आपको
क्योंकि आपका मैदा साफ होता है, जब मैदा साफ है तो आपकी स्किन साफ है।
तो अच्छा, मैं अपने बच्चों को जो है ना वो दूध पे बहुत ज़्यादा हमेशा फोकस किया है।
स्किन साफ है, फोकस है ना, इनका भी है डेली मस्ट है।
तीन ग्लास दूध उनको दिन में पीना और माशाल्लाह मेरे तीनों बच्चों की हाइट बहुत अच्छी है। मुझे लगता है क्रेडिट।
तो Meerab को ना सब बच्चों में होता है कि मुझे ये नहीं पीना, Meerab बहुत शौक से दूध लस्सी बहुत शौक से पीती हैं।
If you want to watch more and get updated, so follow A R Y Digital's YouTube page.